लोकसभा चुनाव में जो करारी हार ममता दीदी की हुई है, ममता दीदी उसको पचा नहीं पा रही हैं, तानाशाह हैं, तालिबानी सोच को बढ़ावा दे रही हैं और चुन चुन कर भाजपा के लोगों को वहां टारगेट किया जा रहा है। इस तरह की जो तानाशाही है, बर्बरता है, लोकतंत्र में इस tmc की बर्बरता के लिए कहीं कोई स्थान नहीं है। इसी तरह की बर्बरता ममता जी के पूर्व में जो वामपंथी सरकार थी उसने की थी, तो पश्चिम बंगाल के लोगों ने उस बर्बर वामपंथी सरकारों को उखाड़ कर फेंका था। अब बर्बर जो mamata बनर्जी की जो बर्बरता है उसको भी पश्चिम बंगाल के लोग उखाड़ कर फेंकेंगे और एक सुशासन और एक पारदर्शी और सबका साथ सबका विकास जो देने वाली एक भारतीय जनता पार्टी है, लोग उसको आशीर्वाद आने वाले समय में देंगे। ममता दीदी चाहे कुछ भी कर लें, ममता दीदी अब दादा बन गई हैं, गुंडई की पराकाष्ठा पर उतारू हैं, बंगाल के लोग उनको करारा जवाब देंगे।
सर छोटा सा सर आगामी में सपा, बसपा, कांग्रेस, आरएलडी सब अलग अलग चुनाव लड़ेंगे सर, क्या कहेंगे बीजेपी के लिए अब रास्ता किस तरह से रहेगा?
देखिए, समाजवादी पार्टी ने अनेक अनेकों अनेक प्रयोग किए भाजपा के विजय रथ को रोकने के लिए, भाजपा के विकास के रथ को रोकने के लिए, क्योंकि समाजवादी पार्टी के पास अपना कुछ नहीं, बीएसपी के पास अपना कुछ नहीं, कांग्रेस के पास अपना कुछ नहीं। इनके खाते में करप्शन, कमीशन, कुशासन आता है। वहीं भारतीय जनता पार्टी के खाते में सुशासन आता है, पारदर्शिता आती है, सबको सा सबका साथ लेकर सबका विकास करने का सब श्रेय भाजपा के पास आता है। तो हमारा आ, हमको जनता का आशीर्वाद है, हमें जनता ने आशीर्वाद 2014 में दिया, 2017 में दिया, 2019 में दिया और आने वाले समय में जनता हमें आशीर्वाद देगी। और मौका परस्त जो दल हैं, जो कभी झुंड बनाकर इकट्ठा होकर आते हैं, उसमें भी परास्त होते हैं, फिर अलग अलग लड़ने की रणनीति बनाते हैं, तो वहाँ भी परास्त होंगे, क्योंकि इनका ध्येय नकारात्मकता से जुड़ा हुआ है। ये नेगेटिव राजनीति करते हैं, इनका कोई अपना एजेंडा नहीं है, अपने स्वार्थों को लेकर राजनीति करते हैं, अपने वंशवाद को, परिवार को बढ़ाने के लिए राजनीति करते हैं। देश प्रदेश से इनका कोई सरोकार नहीं, इसलिए जनता इनको करारा जवाब देगी।